योगर्ट, ये दो टाइप की पेस्ट्री है इसमें। Hi guys, welcome back to the channel. और आज मैं एक बहुत ही अच्छी जगह पर आया हूँ। मैं आया हूँ Mumbai में ग्रैंड हायत में, और ये एक 5 स्टार होटल है। तो आज मैं यहाँ पे काफ़ी कुछ खाने वाला हूँ। मतलब मैं स्टेकेशन पे आया हूँ, वीकेंड पे आया हूँ, तो यहाँ पे खाने के लिए मिलेगा वगैरह काफ़ी सारी चीज़ें मैं खाऊंगा। तो मैं आपको रूम भी दिखा देता हूँ, सभी चीज़ें दिखा देता हूँ। तो लेट्स गो। ये देखिए, ये रूम का एंट्रेंस है और ये मिरर है, और आप देख सकते हैं कितना अच्छा रूम लग रहा है ये। ये देखिए, पूरा ROOM TOUR मैं आपको बताता हूँ, एक एक करके सारी चीज़ें मैं आपको अभी बताता हूँ। ये देखिए, ये टीवी है, बहुत ही बड़ा टीवी दिख रहा है ये। और ये एक डेस्क है, जो डेस्क पे बैठ के हम काम वगैरह कर सकते हैं, वो यहाँ पे ये दिया हुआ है। जैसे अगर आप बिज़नेस वगैरह मीटिंग्स के लिए आ रहे हो या कुछ काम करना चाहते हो ऑफिस का, तो आप यहाँ पे कर सकते हो। बाकी मैं आपको व्यू दिखा देता हूँ। ये रूम जो है वो टॉप फ्लोर का रूम है। तो ये देखिए, बहुत ही सुंदर लग रहा है। नीचे आपको पूल दिख रहा है, कितना अच्छा व्यू है। Mumbai सिटी में अगर आप कहीं पे भी होटल लोगे तो आपको ये बिल्डिंग्स वगैरह तो दिखेंगी ही, वरना आप एकदम लाइव, जैसे मैं यहाँ से व्यू देख रहा हूँ तो बहुत ही अच्छा लग रहा है देख के, बिकॉज़ ऐसे व्यू हर रोज़ हम देखते नहीं हैं अपने घरों से, बिकॉज़ होटल के आसपास का एरिया थोड़ा ओपन होता है। और इनका ये देखिए लॉन है खेलने वाला नीचे, और बाजू में पूल है उसके, वो बाकी के दूसरे रूम्स। ये एक आर्ट वर्क है यहाँ पर, और ये है लैम्प। फिर ये देखिए, ये बेड है, बहुत ही सुंदर बेड है, किंग साइज़ बेड है। तो यहाँ पे ट्विन बेड भी होता है इनके पास, बाकी ये किंग साइज़ बेड है। इसके अंदर मेरा रूम कार्ड और बाकी सारी चीज़ें थी, ये एनवलप के अंदर मैंने चेक इन कर लिया है। और एसी कितना अच्छा है इसका, पूरा सेंट्रल सिस्टम है। वो देखिए स्मोकिंग अलार्म है। इनके पास स्मोकिंग रूम्स और नॉन स्मोकिंग रूम्स दोनों होते हैं। तो ऐसा मतलब मैं ये सारी चीज़ें आपको इसलिए बता रहा हूँ बिकॉज़, uh, ये बहुत कॉमन क्वेश्चंस है कि ड्रिंक कर सकते हैं या स्मोक कर सकते हैं। वैसे यहाँ पे स्मोकिंग और नॉन स्मोकिंग दोनों रूम्स हैं, तो ये नॉन स्मोकिंग रूम है। तो अगर आप कोई स्मोक करता हो तो फिर आप स्मोकिंग रूम भी ले सकते हैं, नहीं तो, अ, आपको नीचे जाके उनके एक स्मोकिंग रूम है डेजिग्नेटेड, वहाँ पे आप स्मोक कर सकते हो। तो ये रहा, देखिए मैंने आपको रूम दिखा दिया है, बहुत, अ, अच्छा है, एकदम सुंदर है, और मैंने आपको व्यू भी दिखा दिया है। ये टी कॉफ़ी मेकर्स हैं, ये देखिए मग्स दिए हुए हैं, और ये एक, अ, केटल है जिसके अंदर आप टी कॉफ़ी बना सकते हैं। ये देखिए इन्होंने ग्रीन टी दी हुई है, और ये एक, अ, नॉर्मल चाय है, ये कॉफ़ी है, चीनी है, वाइटनर, ये क्रीमर है। तो बहुत ही अच्छा इंतज़ाम है इनका।
ये पानी की बॉटल्स रखी हुई हैं, वो कोई ड्रिंक वगैरह करते तो उनके लिए आइस वगैरह के लिए वो रखा हुआ है। और मैं आपको क्लोजेट दिखा देता हूँ, इनका क्लोजेट बहुत ही अच्छा लगा मुझे। ये मैंने क्लोजेट ओपन किया तो अगर आप इसके अंदर देखेंगे तो क्लोजेट के अंदर यहाँ पर लाइट्स हैं। और ये रहा आयन, अगर आपको किसी को इस्त्री करना है, जैसे कहीं पे आप मीटिंग में जा रहे हो या किसी बिजनेस डील पे आए हो या उसके लिए, तो आप आयन कर सकते हो। वैसे ये लोग लॉन्ड्री सर्विस भी प्रोवाइड करते हैं। और ये रहा आयनिंग बोर्ड, ये ये देखिए, ये रहा सेफ, इसके अंदर आप अपने वैल्यूएबल्स रख सकते हो, ये सेफ है। और आपके पास ये देखिए, ये शू शू क्लीनर वगैरह है रखा हुआ। और ये काफ़ी सारे ड्रॉर्स हैं, इसमें आप अपने सामान रख सकते हैं, जैसे घड़ी हो गया, वॉच हो, मतलब घड़ी वॉच तो एक ही चीज़ होती है, और अपना पर्स वगैरह रख सकते हैं। ये देखिए शू शाइन के लिए इन्होंने ये छोटा सा ये दिया हुआ है ग्रैंड हायत। और ये देखिए नीचे बाथरूम स्लिपर्स हैं और ये वेइंग स्केल है, यहाँ पे आप अपना वेट वगैरह चेक कर सकते हैं। और ले चलता हूँ मैं आपको बाथरूम की तरफ। ये एक रोब है, इन्होंने ऐसे बांध के अच्छे से लटकाया हुआ है, तो बाथ टब में या शावर लेने के बाद आप कभी भी इसको रोब को पहन सकते हो। अब मैं आपको दिखाता हूँ ये बाथ टब। ये रहा बाथ टब, बहुत ही साफ़ है, काफ़ी बड़ा है और बहुत ही अच्छा है। ये देखिए इनका, मैं ये आपको ये दिखा देता हूँ, ये इनके टॉयलेटरीज़ हैं। ये जून जेकब्स नाम का कोई ब्रांड है, उसके टॉयलेटरीज़ हैं। ये शावर है और ये अलग से शावर है अगर आपको शावर लेना है तो। बाकी ये बाथ टब है ही। और मैं आपको टॉयलेट बाथरूम भी दिखा देता हूँ, बहुत ही क्लीन है सब कुछ यहाँ पर। ये देखिए ये टॉयलेट है, वेस्टर्न स्टाइल टॉयलेट। और टॉयलेट में बैठ के आप किसी को फ़ोन करना है तो फ़ोन भी कर सकते हैं, जैसे नीचे रूम सर्विस मंगाना हो, अगर आपको याद आ गया वैसे टाइम पे तो आप मंगा सकते हैं। तो ये देखिए ये है बाथरूम का एरिया जहाँ पे आप हाथ वगैरह धो सकते हैं, बेसिन एरिया है। तो ये देखिए मैं आपको एक बहुत ही अच्छी चीज़ दिखाता हूँ, कितना अच्छा लगेगा ये आपको देख के। ये देखिए ये है डेंटल केयर, ये है शेविंग किट और इसके अंदर है ये शावर कैप। तो नहाते वक्त शावर कैप यूज़ कर सकते हैं आप ये, और सुबह ब्रश वगैरह करने के टाइम पे आप डेंटल किट यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए ये टिश्यू बॉक्स है, इसके अंदर टिश्यूज़ हैं। और एक चीज़ मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, ये देखिए बहुत ही अच्छा है ये। और अभी मैं आपको बाकी का रूम भी दिखा देता हूँ। तो मैंने आपको ROOM TOUR दे दिया है, बहुत ही अच्छा रूम है, बहुत ही वेल मेंटेन्ड है, अच्छे से इन्होंने सब जगह रखा हुआ है, टॉयलेटरीज़ है, पानी है, सारी चीज़ें इन्होंने अच्छे से रखी हैं, वाईफाई भी मिलता है। तो ये रहा बेड और मैं अभी बेड को चेक कर लेता हूँ।
मैं आपको एक बहुत ही ज़रूरी बात बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर आप स्विगी, ज़ोमैटो, मैकडॉनल्ड्स या जो भी आप ऑर्डर करना चाहते हो वो आप कर सकते हो। बिकॉज़ मैं जब आ रहा था तो चेक इन के टाइम पे मैंने देखा था कि कोई मैकडॉनल्ड्स का ऑर्डर लेके खड़ा था और मैंने एक स्विगी वाले को भी देखा था। तो आई गेस आप यहाँ पे ऑर्डर कर सकते हो। और उसके बाद अभी मैं कुछ खाने के लिए मंगा लेता हूँ। मैं भी सोच रहा हूँ कि कुछ ऑर्डर करूँ बाहर से ही। और चलिए फिर मैं लंच ऑर्डर कर लेता हूँ और फिर मैं आपको मिलता हूँ लंच के टाइम। दोस्तों मैंने चेंज कर लिया है और मैं अभी थोड़ी देर में नीचे अपना ऑर्डर लेने जाऊँगा और फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि मैंने क्या ऑर्डर किया है। सो गाइज़ मेरा लंच आ गया है और ये मैंने बर्गर किंग से मंगाया था। ये देखिए, ये उसका पार्सल है और अभी मैं इसको खोल के देख लेता हूँ कि इसके अंदर क्या क्या है। मैं आपको दिखा देता हूँ। मैंने वॉपर बर्गर मंगाया है, मैंने फ्राइज़ मंगाई, काफ़ी सारी चीज़ें मंगाई हैं, तो मैं आपको सारी चीज़ें बता देता हूँ। ये देखिए, ये इतना सारा सामान है, तो मैं आपको एक एक चीज़ बता देता हूँ कि इसके अंदर क्या क्या है। ये चीज़ी फ्राइज़ है, ये देखिए, और ये बर्गर किंग का फायरी बर्गर है। ये इनका बहुत ही टेस्टी बर्गर होता है, बहुत अच्छे रिव्यूज़ थे इसके। तो ये देखिए, ये फायरी बर्गर है, ये थोड़ा स्पाइसी होता है नॉर्मल बर्गर से। और ये वॉपर बर्गर्स हैं, ये नॉर्मल बर्गर से थोड़े बड़े होते हैं। ये देखिए, ये है वॉपर बर्गर। जैसा कि मैंने कहा था, बर्गर सिर्फ बर्गर किंग ऐसे थोड़ा सा बड़ा साइज़ का बर्गर देता है, नॉर्मली ऐसे दूसरे फास्ट फूड जॉइंट्स में मैंने नहीं देखा है। और ये आया है साथ में टिश्यू और थोड़ा केचप। और फाइनली ये है चिकन फिंगर्स, ये चिकन फ्राइज़ भी इसको शायद कहते हैं, ये चिकन फिंगर्स है। और चलिए मैं इसको खा लेता हूँ फटाफट और मैं आपको बताता हूँ कि सबका टेस्ट कैसा है। ये देखिए, ये चीज़ी फ्राइज़ है, इसके ऊपर काफ़ी चीज़ है और ये बहुत टेस्टी भी है। मैं इसको एक खा लेता हूँ फटाफट। ये देखिए, बहुत अच्छा है। दोस्तों ये वॉपर बर्गर है, ये बहुत बड़ा बर्गर है। ये देखिए इसका साइज़ मेरे फेस से अगर आप कंपेयर करोगे तो, और बहुत ही टेस्टी है। ये देखिए, हम्म, बहुत ज़्यादा टेस्टी है ये। ये ग्रिल्ड पैटी है इसके अंदर चिकन की। और मैं आपको और चीज़ें दिखाता हूँ। दोस्तों ये है चिकन फ्राइज़ या फिर चिकन फिंगर्स, और मैं एक खा के आपको बता देता हूँ। ये देखिए, ये पूरा चिकन का बना हुआ है, बहुत ज़्यादा टेस्टी है। मैं आपको अभी फायरी बर्गर दिखा देता हूँ। ये देखिए फायरी बर्गर, एक बाइट मैंने ऑलरेडी ले लिया इसमें से, थोड़ा क्रिस्पी है ये। हम्म, बहुत बहुत अच्छा है टेस्ट में, बहुत ज़्यादा टेस्टी। अब मैं इसको फटाफट खा लेता हूँ और फिर मैं आपको मिलता हूँ शाम को। दोस्तों शाम का वक्त हो रहा है और ये देखिए केटल, मैं इसमें अभी कॉफ़ी बनाने वाला हूँ। तो हमारे पास काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं, तो इस केटल में मैं पानी भर के और फिर मैं उस पर हीटर पे रख दूँगा।
इसके अंदर पानी है और इसको मैं डाल लेता हूँ। ये देखिए यहाँ पर, यहाँ पर स्विच है। उप्स, ये तो लाइट वाला स्विच है। और आई डोंट नो इसको स्टार्ट कैसे करते हैं। आई थिंक ये बटन प्रेस करने से स्टार्ट होगा। ये देखिए, तो मैं वेट करता हूँ थोड़ा सा, देखता हूँ कि ये गर्म होता है या नहीं। इंस्ट्रक्शंस तो कहीं लिखा हुआ नहीं है कि कहाँ से इसको स्टार्ट करते हैं। आवाज़ आने लगी, आपको आवाज़ आ रही है? चलिए मैं वेट करता हूँ इसके गर्म होने का और फिर मैं आपको मिलता हूँ। So it's dinner time right now और ये मैं पहन रहा हूँ डिनर के लिए, ये देखिए। और अभी बहुत अच्छा डिनर मिलने वाला है हमें। चलिए मैं नीचे जाऊँगा और फिर जो भी मैं खाऊँगा वो आपको मैं बताऊँगा वहाँ जाके।